कोविड नाइन्टीन के बाद जिस तरीके से इंडिया के नेबरहुड के अंदर क्राइसिस सिचुएशन बनी हुई है, हमारे काफ़ी सारे पड़ोसी देश डिफरेंट तरह के जो क्राइसिस है उसको फेस कर रहे हैं। यहाँ पे इंडिया जिस तरह से अपनी economy को इंडिया ने रिकवर किया और जितनी मजबूती के साथ हम सामने आए वो डेफिनेटली अप्रिसिएशन के लायक है। और यहाँ पे कहना होगा कि इंडिया की जो लीडरशिप है वो फ्रंट से लीड कर रही है और इसी के बारे में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने जो Local For Global के बारे में कहा था और अभी रिसेंटली वापस इसको मेंशन किया है। इंडिया की तरफ से ये मेंशन किया गया था कि जो हमारे लोकल प्रोडक्ट्स हैं, जो लोकल प्रोडक्ट हैं उनके बारे में जो भारतीय लोग हैं, इंडियन सिटीजन्स हैं, उनको बताना चाहिए, उन्हीं प्रोडक्ट्स को हमें यूज़ करना चाहिए ताकि इनकी डिमांड बढ़े और इंडिया एक मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में उभर के सामने आए, इंडिया एक ग्लोबल लेवल पे उभर के यहाँ पे सामने आए। तो इसी को लेके ये जो Local For Global का इनिशिएटिव है, इसी को लेके एक बहुत अच्छी न्यूज़ इंडिया के पास में है। एमएसएमई मिनिस्ट्री का जो प्रेस ब्रीफ है उसे हम देखते हैं। तो यहाँ पे खादी को लेके इसकी जो ग्लोबल पॉपुलैरिटी बढ़ रही है उसको लेके एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। यूएसए का फैशन ब्रांड है पेटागोनिया, इसने जो ऑर्डर प्लेस किया था उसको वापस से रिपीट किया है। तो इसी को लेके पूरी न्यूज़ को डिस्कस करेंगे कि क्या ये जो खादी है किस तरह से ग्लोबली पॉपुलर हो रहा है और ये पूरा जो इशू है कैसे इंडिया का आत्मनिर्भर भारत अभियान या जो Local For Global या लो, वोकल फॉर लोकल इन जो स्लोगन्स है, ये जो इनिशिएटिव है, इनसे रिलेटेड है। आगे बढ़ते हैं। This is a brief introduction about me. मेरा नाम है Rahul Bhardwaj, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिस पे आपको इसका पीडीएफ प्राप्त होगा। इसके अलावा स्पेशल क्लासेस के लिए जो लिंक दिया गया है इस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। स्पेशली क्रैक प्रीलिम्स एमसीक्यू सीरीज की क्लासेस आप जरूर देखें। pathfinder को इसी तरह के अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। हर संडे आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट। इसमें आप एनरोल करके पार्टिसिपेट करके फ्री स्कॉलरशिप जीत सकते हैं, अपनी प्रिपरेशन को असेस कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Use the code R B live to unlock this free test. इसके अलावा pathfinder करंट अफेयर हर सैटरडे को शाम को पाँच बजे ये रहता है, इसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। देखिए, जहाँ तक खादी की ये जो पॉपुलैरिटी है इसकी अगर हम चर्चा करें तो ये जो रिसेंट न्यूज़ है इसके अंदर दो हज़ार सत्रह के अंदर खादी और specially K V I C Khadi village industry commission और अरविंद मिल्स के बीच में एक समझौता हुआ और यहाँ पे ये कहा गया कि खादी के जो प्रोडक्ट हैं इनको ग्लोबल लेवल पे पहुँचाने के लिए, इनकी ग्लोबल रीच के लिए अरविंद मिल्स जो है हमें हेल्प करेगी। और उसके बाद से जो काफ़ी सारे खादी के जो डेनिम फैब्रिक हैं उनकी डिमांड जो है ग्लोबल लेवल पे बढ़ रही है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर हम ये देखें, देखिए के वी आई सी को ध्यान रखना, ये थोड़ा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए। के वी आई सी एक स्टेट्यूटरी बॉडी है, मतलब वैधानिक निकाय है, पार्लियामेंट के एक्ट के अंदर बनाया गया है। कौन सी मिनिस्ट्री में आता है? एमएसएमई मिनिस्ट्री में ही आता है। पर्पस इसका क्या है कि जो विलेज इंडस्ट्रीज़ हैं रूरल एरिया के अंदर या जो खादी है उसका डेवलपमेंट करना, उस तरह के इनिशिएटिव को ये प्रमोट करता है। तो के वी आई सी अरविंद मिल का ये जो एग्रीमेंट हुआ उसके बाद से इनको फर्स्ट ऑर्डर यहाँ पे ऑलरेडी मिल गया था, जिसमें लगभग सत्रह हज़ार मीटर का ये कपड़ा इनको प्रोवाइड कराना था, khadi denim फैब्रिक पेटागोनिया को प्रोवाइड कराना था। पेटागोनिया यूएस बेस्ड एक लीडिंग आपका ब्रांड है, आउटडोर क्लोथिंग के अंदर ये डील करता है।
और फिर जब ये देखा गया कि जो खादी के जो प्रोडक्ट्स हैं ये ग्लोबल लेवल पे जो बेंचमार्क हैं, क्वालिटी है, उसको ये फॉलो करते हैं, उसको मीट करते हैं, तो सेकंड ऑर्डर यहाँ पे हमारे पास रिपीट हुआ और यहाँ पे ये लगभग थर्टी थाउजेंड मीटर, मतलब पहले से ज़्यादा यहाँ पे हमें ऑर्डर मिला है। और इस बारे में इस पूरे इशू को यहाँ पे बताया गया। और एक और पॉजिटिव चीज़ इंडिया के लिए क्या रही कि पैटागोनिया ने क्या किया, एक थर्ड पार्टी असेसर को लिया नेस्ट के नाम से, और ये क्या करेगी यहाँ पे जो खादी इंडिया की काफ़ी सारी यूनिट्स हैं, जिसमें ये गुजरात में गोंदल यूनिट है ना, स्पेशली अगर हम बात करें उद्योग भारती की ये यूनिट है गुजरात में गोंदल में, तो इसको जाके ये जो थर्ड पार्टी थी उसने वहाँ पे पूरा असेसमेंट किया, एक तरह का ऑडिट वहाँ पे किया गया कि किस तरह से वहाँ पे चीज़ें हो रही हैं, लोगों को वेजेस ढंग से दिए जा रहे हैं, नहीं दिए जा रहे हैं, या फिर पूरा जो प्रोसेस है उसकी क्वालिटी को इन्होंने असेस किया और बाद में ये सर्टिफिकेशन यहाँ से दिया गया। तो खादी इंडिया की ये जो हमारी यूनिट है गोंदल गुजरात के अंदर उद्योग भारती की, इसको ethically handy handicraft ethical handicraft का ये सर्टिफिकेशन यहाँ पे नेस्ट की तरफ से दिया गया है। ये पहला कोई भी खादी का पहला इंस्टीट्यूशन है जिसको ये यहाँ पे इस तरह का सर्टिफिकेशन मिला है, तो ये भी एक बहुत पॉजिटिव चीज़ है। और इसी वजह से हम यहाँ पे देख रहे हैं जो के वी आई सी के चेयरमैन हैं उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि ये हमारी खादी जो है उसकी आउटस्टैंडिंग क्वालिटी को शो करता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड हम मीट करते हैं, उसकी ये एक तरह से मिसाल है। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड यहाँ पे इंडिया फॉलो कर रहा है, तो डेफिनेटली इसकी जो ग्लोबल आउटरीच है वो बढ़ सकेगी। और यहीं पे इन्होंने कहा कि ये जो लोकल टू ग्लोबल वाला हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, जहाँ पे हम चाहते हैं कि हमारे जो स्वदेशी प्रोडक्ट हैं वो ग्लोबल लेवल पे पहुँचे, उनकी ग्लोबल रीच हो, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं इसकी शुरुआत इसके माध्यम से देखी जा रही है। डेफिनेटली एम्प्लॉयमेंट पर्सपेक्टिव में भी बेनिफिट होगा क्योंकि खादी थोड़ा सा लेबर इंटेंसिव सेक्टर है, वो पर्सपेक्टिव भी देखा जा रहा है। और यहाँ पे बात आ जाती है Local For Global की, Local For Global की, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हमेशा से ये मेंशन कर रहे हैं कि इंडियन जो सिटीजन हैं उनको लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं इनके बारे में चर्चा करनी चाहिए, अगर ये क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं तो इनको पॉपुलराइज करना चाहिए, इवन खुद उन्हीं प्रोडक्ट्स को जहाँ जहाँ पे पॉसिबल हो यूज़ करना चाहिए। और डेफिनेटली इससे होगा क्या, धीरे धीरे इंडिया जो है over a long period of time हम यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग सेंटर के रूप में डेवलप होंगे, क्योंकि देखिए इन प्रोडक्ट्स की अगर डिमांड बढ़ेगी, क्योंकि हम इसको यूज़ कर रहे हैं, या ग्लोबल लेवल पे इनकी रीच बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी, तो इंडिया में इनका प्रोडक्शन होगा, इंडिया में प्रोडक्शन होगा तो इंडिया मैन्युफैक्चरिंग सेंटर भी बनेगा और यहाँ पे जॉब्स भी क्रिएट होंगे। तो ये ओवरऑल पर्पस यहाँ पे रहा है प्राइम मिनिस्टर का। उन्होंने आत्मनिर्भर भारत अभियान को भी इससे लिंक किया है। और यहाँ पे आ, हमारा ओवरऑल ऑब्जेक्टिव यही है कि इंडिया को ट्रांसफॉर्म किया जाए, जहाँ पे हम क्या है केवल पैसिव मार्केट के रूप में है। इंडिया क्या है ग्लोबल जो है मार्केट के रूप में, मतलब हम कंज्यूम कर रहे हैं चीज़ों को, चीज़ों का ज़्यादा इंपोर्ट कर रहे हैं, तो उस पर्सपेक्टिव को वहाँ पे चेंज हम करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हम जो है ग्लोबल सप्लाई चेन इसमें पार्टिसिपेट भी करेंगे, इंपोर्ट के अलावा हम यहाँ पे एक्सपोर्ट प्रमोशन की भी बात करते हैं। और इंडिया की ये जो स्ट्रेंथ है ये ग्लोबल फोर्स मल्टीप्लायर का काम करेगी, मतलब इंडिया अगर ये क्वालिटी प्रोडक्ट्स एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस पे ग्लोबल लेवल पे अवेलेबल कराता है तो डेफिनेटली ग्लोबल ट्रेड में भी फ़ायदा होगा और इंडिया का खुद का बेनिफिट भी रहेगा। और इसी वजह से हमने देखा कि इस तरह का जो पुश रहा है वहाँ वो कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट प्रोडक्ट को इंक्रीज़ करने में हेल्प रही है। और हमारा जो 400 बिलियन डॉलर का जो ऑब्जेक्टिव था पिछले फाइनेंशियल ईयर में, हमने इस पूरे टारगेट को अचीव किया है। और इसके लिए जो श्रेय जा रहा है डेफिनेटली यहाँ पे जो एमएसएमई सेक्टर है या जो स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स हैं उनका भी कंट्रीब्यूशन बहुत बड़ा है। एमएसएमई सेक्टर की अगर हम चर्चा करें जहाँ पे खादी और ये सब डील हो रहा है, एमएसएमई सेक्टर का कंट्रीब्यूशन इंडिया के एक्सपोर्ट में 48% है। मतलब एमएसएमई सेक्टर के बिना ये एक्सपोर्ट टारगेट अचीव होना इम्पॉसिबल था। ओवरऑल इंडिया की जीडीपी में इनका कंट्रीब्यूशन लगभग 29 टू 30% है और लगभग 11 करोड़ के आसपास लोगों को यहाँ पे रोजगार मिलता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है और आ, इंडिया का चाहे एक्सपोर्ट टारगेट हो, इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की बात हो, वहाँ पे आ, जो हमारे लोकल प्रोडक्ट्स हैं इनकी जितनी ज़्यादा ग्लोबल आउटरीच होगी वो उतना ही बेनिफिट हमें करेगी। कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने दिए, जैसे कि जो आयुष प्रोडक्ट्स हैं, जो वेलनेस रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं, उनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड बढ़ी है। और यहाँ पे वो कह रहे हैं कि जितनी भी कंपनियाँ हैं वो जितने भी देश हैं वहाँ पे उन उन भाषाओं के अंदर उन प्रोडक्ट्स की लेबलिंग करके अवेलेबल कराएं। और ये चीज़ हमें देखने को मिलती है डेटा के थ्रू। आप देखेंगे लगभग बाईस हज़ार करोड़ का मार्केट आयुष इंडस्ट्री का हुआ करता था और ये लगभग बढ़ के छः सालों में बढ़ के 1.4 लाख करोड़ पे पहुंच गया है। बड़ी तेज़ी से ये इंक्रीज़ हुआ है। और इसी तरह से गवर्नमेंट कह रही है कि हम लेदर प्रोडक्ट्स हैं इनको प्रमोट कर रहे हैं, वेजिटेबल फ्रूट्स हो गया इनको प्रमोट कर रहे हैं। जैसे आप देखेंगे सऊदी अरेबिया के अंदर लद्दाख की तरफ से जो एप्रिकॉट जा रहे हैं, या फिर बीजापुर के तरफ से जो वेजिटेबल जा रही हैं, ब्लैक राइस ऑफ चंदौली, इन सबको इंडिया की तरफ से प्रमोट किया जा रहा है। हैंडलूम प्रोडक्ट्स को प्रमोट किया जा रहा है under this vocal for local and local for global initiative, जो कि आत्मनिर्भर भारत अभियान से भी रिलेटेड है। इंडिया की जो ग्लोबल एस्पिरेशन है उससे भी ये रिलेटेड है। अब यहाँ पे एक और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ इंपॉर्टेंट रहेगी। आत्मनिर्भर भारत अभियान जिसे 2020 में अनाउंस किया गया था, उसके अंदर एमएसएमई जो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस हैं इनकी डेफिनेशन चेंज की गई थी। ये रिवाइज्ड डेफिनेशन है, इसे आप एग्जाम के लिए ज़रूर याद करके जाएं, जिसके अंदर क्या है, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज दोनों के लिए एक ही क्राइटेरिया रखा गया और इसमें इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर के बेसिस पे आपने तीन कैटेगरी बना दी, माइक्रो, स्मॉल और मीडियम। तो आप देखेंगे इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर के बेसिस पे तीन कैटेगरीज हैं, इनको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। This is all. PDF of the session will be available on this Telegram channel. इसके अलावा Unacademy की तरफ से फर्स्ट ऑफलाइन टेस्ट कंडक्ट किया जा रहा है दिल्ली के अंदर, मुखर्जी नगर या राजेंद्र नगर के अंदर ये रहेगा और बिल्कुल जो प्रीलिम्स है उसी के पैटर्न पे कंडक्ट किया जाएगा। जीएस पेपर वन और सी सेट के पेपर्स इसमें रहेंगे। लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है, आप इसमें एनरोल कर सकते हैं by using the code R B live. Free आपका ये टेस्ट रहेगा। अगर आप ऑफलाइन नहीं कर सकते तो ऑनलाइन का ऑप्शन भी इसके अंदर है, ऑनलाइन ऑप्शन के साथ भी आप जा सकते हैं। इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए। Subscription links are there in description box.
Use the code R B live to get maximum discount. Unacademy पे आपको मिलती हैं daily live classes, live doubt solving, complete study material, test series. ये जितने भी रिसोर्सेज आपको UPSC के लिए ज़रूरी हैं वो सब एक प्लेटफॉर्म पे मिल जाते हैं। With this one subscription you will be able to access all the courses of all the educator. जितने भी एजुकेटर हैं सबके कोर्सेज आपको एक सब्सक्रिप्शन से फ्री हो जाते हैं। आइकॉनिक पे ये आइकॉनिक का फीस स्ट्रक्चर है, यहाँ पे आपको पर्सनल कोच, लाइव मेंटरशिप मिलती है। केवल ऑप्शनल के लिए जा रहे हैं तो ये केवल ऑप्शनल की फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे है। ज़ीरो परसेंट ई एम आई के साथ आप जा सकते हैं। तेरह अप्रैल से नए बैचेज स्टार्ट हुए हैं जिनमें आप अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। Unacademy लाइट ये प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज है जहाँ पे आप अपने वीक एरियाज़ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बहुत ही नॉमिनल फीस थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड की फ़ीस के साथ आप Unacademy की जो टेस्ट सीरीज है इसको भी ले सकते हैं। अगर आप मॉक इंटरव्यू में अपीयर हो रहे हैं तो Unacademy के मॉक इंटरव्यू प्रोग्राम के अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। UPSC CSE के इंटरव्यू के अंदर अगर आप जा रहे हैं तो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। This is all. Don't forget to like, share, subscribe. All the best. Have a great day.